YouTube पर बहुत सारे ऐसे क्रिएटर हैं जो बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं, लेकिन फिर भी उनकी वीडियो रैंक नहीं करती। बहुत अच्छी वीडियो बनाने के बावजूद भी कुछ खास व्यूज नहीं आते। ऐसा क्यों होता है, इसका एक्चुअल रीजन क्या है, वो इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा। लेकिन उससे पहले एक सवाल जो बहुत ज्यादा लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि सर YouTube पर जितनी भी वीडियोज अपलोड होती है सभी वीडियोज को आखिर YouTube बूस्ट क्यों नहीं करता, इससे YouTube को नुकसान क्या है। वैसे एक तरीके से देखा जाए तो YouTube को इससे फायदा ही है। मान लीजिए जितने भी मोनेटाइज चैनल है सभी की वीडियोज को अगर YouTube बूस्ट करने लग जाएगा, सभी पर ज्यादा ज्यादा व्यूज आएंगे, तो इससे एक फायदा तो क्रिएटर को होगा कि उनकी अर्निंग बढ़ जाएगी, क्योंकि क्रिएटर को मिलता है 55%। लेकिन आप ये भी तो सोचो कि भैया क्रिएटर अगर YouTube से कमा रहा है, YouTube भी तो क्रिएटर से ही कमा रहा है। अगर 55% उसका इंक्रीज होगा तो YouTube को मिलता है 45%, इसकी भी अर्निंग इंक्रीज हो जाएगी। फिर भी YouTube सभी वीडियो को बूस्ट क्यों नहीं करता है, इसी टॉपिक पे बात करने वाला हूं आज की इस वीडियो में। अगर आप एक YouTube क्रिएटर हैं तो ये वीडियो आपको काफी कुछ सिखाने वाली है। वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि YouTube से रिलेटेड ऐसे ही मस्त मस्त कंटेंट आपको मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. तो दोस्तों सबसे पहले अपने सवाल की बात करते हैं कि भाई YouTube सभी वीडियोस को आखिर बूस्ट करता क्यों नहीं है। उससे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि जितने भी सोशल मीडिया है, चाहे वो Facebook है, instagram है, Twitter है या फिर YouTube है, ये सब चाहते क्या है, एक ही चीज कि जो भी यूजर इन पे आ रहा है, आप एक तरीके से ये मत सोचिए कि आप एक क्रिएटर, आप सोचिए आप एक यूजर है। तो ये चाहते हैं कि जो भी यूजर YouTube के प्लेटफॉर्म पे आता है या instagram चाहता है कि उसके प्लेटफॉर्म पे आता है, जितने भी प्लेटफॉर्म है, अपने यूजर को खुद से चिपका के रखना चाहते हैं। मतलब ये चाहते हैं कि यूजर जो भी आए बस इन्हीं पर ही सारा टाइम स्पेंड कर दे। सिंपल। YouTube भी यही चाहता है कि जो भी यूजर YouTube पे आता है वीडियोस देखने, वो बस YouTube पर ही लगा रहे, अपना टाइम वहीं पे व्यतीत करता रहे। लेकिन ऐसा YouTube कैसे कर सकता है? उसका एक ही तरीका है कि जो यूजर है उसके एक्सपीरियंस को कैसे इंप्रूव किया जाए, उसकी लाइफ में कैसे वैल्यू ऐड की जाए। अगर मान लीजिए आप एक यूजर है, आप जाते हैं किसी प्लेटफॉर्म पर, किसी भी वेबसाइट पर, अगर वो वेबसाइट में कुछ ऐसा कंटेंट है जो आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड करता है, चाहे वो किसी भी तरह की वैल्यू हो सकती है, आपको कुछ एजुकेशन दे सकती है, आपको एंटरटेन कर सकती है या कुछ आपको सिखा सकती है, कुछ भी, बस आपकी लाइफ में कोई भी वैल्यू वो ऐड कर रही है, तो आप उस वेबसाइट पे बार बार जाएंगे और अपना एंगेजमेंट उसके प्रति बढ़ा लेंगे। तो सिंपल, YouTube भी यही चाहता है। तो आपको भी यही समझना है मेरे भाई, अगर आप एक क्रिएटर हैं तो आपको भी बस जो भी आपका सब्सक्राइबर है उसकी लाइफ में वैल्यू ऐड करनी है, या तो उसे कुछ सिखाना है, या तो कुछ एडुकेट करना है, या तो कुछ एंटरटेन करना है। अब YouTube ऐसा क्यों नहीं करता कि भाई सबकी वीडियो बूस्ट कर दे? सिंपल सा तरीका, YouTube ये चाहता है कि जो यूजर देखना चाहते हैं, जो यूजर को पसंद है, बस उनको वही दिखाया जाए। अगर वो ऐसा करेगा तो उसको लगता है कि यूजर एक्सपीरियंस इंप्रूव हो जाएगा। अब मान लीजिए कोई एक वीडियो है, आपने बनाया, अच्छा है बुरा ये मैं बाद में बताऊंगा, बस आपने एक वीडियो बनाया एग्जाम्पल के लिए, उस वीडियो को लोग बहुत ज्यादा देख रहे हैं, तो YouTube का एल्गोरिथम तो अंधा है, उसने देखा थोड़ी है वीडियो अच्छा है बुरा है, उसको लगेगा भाई ज्यादा देख रहे हैं तो वीडियो अच्छा ही होगा, तभी तो इतने सारे यूजर देख रहे हैं। तो वही वही वीडियो वो यूजर्स को दिखाता रहेगा, उससे उसे लगेगा कि जो यूजर देख रहे हैं मैं वही दिखा रहा हूं, मतलब यूजर का एक्सपीरियंस इंप्रूव कर रहा हूं, यानी यूजर YouTube से चिपका रहेगा। सिंपल।
अब बात करते हैं कि भाई जो अच्छी वीडियोस हैं वो आखिर ज़्यादा व्यूज़ कई बार क्यों नहीं मिलते उनको, और जो बेकार वीडियो वो कई बार वायरल क्यों हो जाती है। सिंपल, मैंने आपको बताया कि यूट्यूब का एल्गोरिदम अंधा है, वो वीडियो को देख के नहीं पहचानता कि कौन सा वीडियो अच्छा है और कौन सा बेकार है। सिंपल सी बात है, यूजर का एंगेजमेंट जिन वीडियो पे ज़्यादा होता है वो उनको अच्छी मान लेता है और आगे बढ़ा देता है, और जिन पर अच्छा एंगेजमेंट नहीं होता, मतलब कि ऑडियंस रिटेंशन अच्छा नहीं होता, वॉच टाइम अच्छा नहीं होता, उनको वो बेकार मान लेता है। तो कई बार बहुत बेकार वीडियो होती है, जैसे कोई क्रिंज कॉमेडी है, उनको देख के एकदम मतलब लगता है कितनी बेकार वीडियो बना दी, फिर भी हम मजे लेने के लिए उस वीडियो को आगे भेजते हैं, बार बार देखते हैं, बार बार देखते हैं। तो इससे यूट्यूब के एल्गोरिदम को एक मैसेज जाता है कि यार इस वीडियो में कुछ बात है जो लोग बार बार देख रहे हैं, तो यानी ये वीडियो अच्छा है, और लोग उस वीडियो को देखते रहते हैं और एल्गोरिदम आगे बूस्ट करता रहता है। इसी तरह से कोई खराब से खराब वीडियो भी कई बार वायरल हो जाती है, लेकिन कई बार बहुत अच्छी वीडियो बनाता है क्रिएटर, बहुत ज़्यादा वैल्यू ऐड कर रहा है, बहुत ज़्यादा नॉलेज दे रहा है। मैंने एक एक दो दो घंटे के ट्यूटोरियल यूट्यूब पे देखे हैं और उनमें इतनी ज़्यादा नॉलेज भर भर के डाली गई है, फिर भी उन वीडियो पर व्यूज़ नहीं है। बताता हूँ उनके दो रीज़न है। पहला रीज़न, उनकी ऑडियंस रॉन्ग है। मान लीजिए कोई यूट्यूबर आया, यूट्यूब पे उसने चैनल बनाया, कुछ भी जुगाड़ उसने किया, कुछ भी सब फोर सब किया, ऊट पटांगे कंटेंट डाले, कंट्रोवर्सी करी, कुछ भी जो मन में आया किया, क्योंकि उसका मकसद था भाई एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट करने, चार हज़ार घंटे कंप्लीट करने, मोनेटाइज कराना, यार कैसे भी हो जाए बस हो जाए मोनेटाइज। अब मोनेटाइज हो गया, अब उसने सोचा यार थोड़े बहुत और सब्सक्राइबर डालू, दस हज़ार सब्सक्राइबर उसके चैनल पे हो गए। अब उसको लगा यार अब मैं एक जिम्मेदार यूट्यूबर बन गया हूँ, मुझे कंटेंट अच्छा बनाना चाहिए तभी मेरे को लोग देखेंगे, और उसको यूट्यूब के रूल्स भी दस हज़ार सब्सक्राइबर तक तो पता लग ही जाते हैं। अब जब वो कंटेंट बनाता है तो जो दस हज़ार सब्सक्राइबर है उसमें से सौ या दो सौ लोग ही उस कंटेंट को पसंद करते हैं। अब सोचो जब वो वीडियो डालेगा तो सौ लोगों ने उनको देखा उस वीडियो को, उन्होंने भी ज़्यादा एंगेजमेंट नहीं दिखाया, बाकी के सब्सक्राइबर देख ही नहीं रहे, तो यूट्यूब को लगेगा भाई ये वीडियो तो सही नहीं है, भले ही उस वीडियो में कितनी भी नॉलेज हो, बट यूट्यूब को एक मैसेज जाएगा कि ये वीडियो अच्छी नहीं है और वो आगे उसको बूस्ट नहीं करेगा। तो भैया रॉन्ग ऑडियंस को आप जीरो सब्सक्राइबर से ही गेन करना बंद कर दो। इसलिए मैं कहता हूं जब भी एज ए यूट्यूबर आप एक यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं तो जीरो सब्सक्राइबर से ही अपनी प्लानिंग को लेकर चलें। ऐसा नहीं कि आपका मकसद बस एक हज़ार सब्सक्राइबर मोनेटाइज कराना ही हो, बल्कि आपके दिमाग में पूरा अगले तीन चार साल का प्लान होना चाहिए और जीरो सब्सक्राइबर से ही वो पूरे प्लान पे आप काम करोगे ताकि आपका एक ब्रांड वैल्यू बन सके और आपके पास रॉन्ग ऑडियंस ना जुड़े। ये तो पहला कारण है। दूसरा कारण, बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे दो दो घंटे के ट्यूटोरियल बनाते हैं, काफी अच्छी नॉलेज देते हैं, बट उस चीज को प्रेजेंट अच्छे से नहीं करते। वो हार्डवर्क तो करते हैं बट स्मार्ट वर्क नहीं करते, उनका थंबनेल उतना बेटर नहीं होता। थंबनेल देखने के बाद यूजर को कभी लगता ही नहीं कि इस वीडियो में इतनी अच्छी नॉलेज दी गई होगी, तो यूजर उस पर क्लिक ही नहीं करता, वहीं वीडियो डाउन, सीटीआर ही खत्म, आगे तो वीडियो जब चलेगी। तो भाई अगर आप बहुत अच्छा कंटेंट बनाते हो तो सबसे पहले उसे प्रेजेंट करना सीखो कि यूट्यूब में एक्चुअली चलता क्या है, यूट्यूब में कैसे क्लिक की थंबनेल बनाने होते हैं, कैसे क्लिक की टाइटल बनाने होते हैं, कैसे एक चैनल की ब्रांडिंग करनी होती है, कैसे एसईओ करना होता है, कैसे बैनर लगाना होता है, कैसे होम पेज की सेटिंग करनी होती है। वो सब चीज अगर अच्छी दिखेगी तभी तो कोई यूजर आके आपकी वीडियो देखेगा। जब तक वो वीडियो में एंटर ही नहीं करेगा उसे पता कैसे चलेगा कि आपकी वीडियो अच्छी है या बेकार है, उसको पूरा देखना है या नहीं देखना है। कुल मिला के यूट्यूबर हो तो सिर्फ दो काम करो, आगे हमेशा बढ़ते रहोगे।
पहला काम, YouTube पर हार्डवर्क नहीं बल्कि स्मार्ट वर्क करो। मैंने अपने चार साल के एक्सपीरियंस में यही सीखा है। और दूसरा काम, लोगों की लाइफ में वैल्यू ऐड करो। जैसे YouTube खुद चाहता है कि लोगों की लाइफ में वैल्यू ऐड हो और लोग YouTube पर ही चिपके रहे, ऐसे आप भी एज ए क्रिएटर लोगों की लाइफ में वैल्यू ऐड करने की सोचो। भले उनको एडुकेट करो, कुछ सिखाओ या एंटरटेन करो, तभी लोग आपसे एंगेजमेंट बढ़ाएंगे और आपका चैनल आगे चलता चला जाएगा। तो इस वीडियो में आप सीख गए कि भाई क्यों आखिर सभी वीडियो को बूस्ट नहीं करता YouTube, क्यों नहीं करता? क्योंकि अगर वो ऐसी वीडियोस को बूस्ट करेगा जो यूजर देखना ही नहीं चाहता तो यूजर का एक्सपीरियंस ही खराब हो जाएगा और वो यूट्यूब पर ही नहीं आएंगे। सिंपल। दूसरा, अच्छी वीडियोस पर व्यूज क्यों नहीं आते, उसका भी मैंने आपको तरीका बता दिया। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह के वीडियोस मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।